हेलो बच्चों, आप सबी का हमारे इस यूटूब चैनल पर स्वागत है आज हम पढ़ने जा रहे हैं वाक्योंश के लिए एक शब्द ये अनिक शब्दों के स्थान पर रयोग किये जाने वादे शब्द चलो फिर सेखते हैं वाक्योंश के लिए एक शब्द आपके सामने आपको पिच्चर्स दिखाई दे रहे हैं मजदूरी करने वाला ये एक वाक्य है मजदूरी करने वाला लेकिन ये वाक्य न बोलकर हम बोलते हैं मजदूर मजदूर यानिके मजदूरी करने वाला अगला चित्र देखते हैं घर बनाने वाला ऐसे न बोलकर हम बोलते हैं उसे राजगीर सीमा पर दुश्मन से लडने वाला उसे कहते हैं सै नी मूर्ती बनाने वाला मूर्तिकार फसल हुगाने वाला किसार सोने की आभुशन बनाने वाला सुनार कभी कभी हम अनिक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करते हैं और बात स्पष्ट हो जाती है जैसे कि चित्र बनाने वाला चित्रकार पर्वत पर चड़ने वाला पर्वता रोही, रोगी का इलाज करने वाला डॉक्टर, लोहे का काम करने वाला लुहार, बच्चों को पढ़ाने वाली अध्यापिका, कविता लिखने वाला कभी, जहां इलाज किया जाता है अस्पताल, जिसमें बल न हो निर्बल, साथ पढ़ने वाला सह पाठी, प्रति दिन होने वाला दैने, सपता में एक बार होने वाला सपता ही, महिने में एक बार होने वाला मासी, पाणी में तैरने वाला तैरा, तो बच्चों, आज हमने वाक्यांश के लिए एक शब्द यह पाठ पढ़ा, यानिके अनिक शब्दों के स्थान पर प्रयोग किये जाने वाली शब्दों को वाक्याँश के लिए एक शब्द कहा जाता है दन्यवाद